तो आज की वीडियो में हम गेम को अनदर फीचर प्रोवाइड करेंगे कि जैसे ही एनिमी बुलेट Player से टकराए तो Player डिस्ट्रॉय हो जाए। टास्क काफी सिंपल है, तो इसलिए आप इसे एज अ चैलेंज भी ले सकते हो। आपको करना क्या है, जैसे हमने एनिमी को डिस्ट्रॉय किया था वैसे ही आपको Player को डिस्ट्रॉय करना है, और ये काम हम रिसेंटली कर चुके हैं, तो इसलिए आज मैं आपको कोई हिंट भी नहीं दूंगा। वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो। Hey Dosto, मेरा नाम है Sunny and welcome to the channel. तो होप आपने चैलेंज कंप्लीट कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो अगेन आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो हम unity game engine में आएंगे। अब यहाँ पर हम चाहते हैं कि जो हमारी ये एनिमी बुलेट है वो जैसे ही Player से टकराए तो Player डिस्ट्रॉय हो जाए, यानी कि हमें एनिमी बुलेट एंड Player के बीच में कोलिजन चाहिए। और जब भी हमें दो गेम ऑब्जेक्ट के बीच में कोलिजन चाहिए तो हमें उन दोनों गेम ऑब्जेक्ट के ऊपर कोलाइडर लगाने पड़ते हैं। तो हम क्या करेंगे, एनिमी बुलेट के ऊपर एंड Player के ऊपर कोलाइडर लगाएंगे। तो सबसे पहले हम एनिमी बुलेट के ऊपर कोलाइडर लगाएंगे। उसके लिए यहाँ पर हम एनिमी बुलेट को सिलेक्ट करेंगे एंड इसके ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे ही देखो हम इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं तो जो हमारा एक्चुअल एनिमी बुलेट प्रीफैब है वो ओपन हो जाता है। ओके, अब यहाँ पर हम इसके ऊपर कोलाइडर लगाएंगे। कैसे लगाएंगे, हम ऐड कंपोनेंट में आएंगे, ठीक है, फिजिक्स 2D में जाएंगे एंड बॉक्स कोलाइडर 2D को सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, अगेन हमने 2D box collider select क्यों किया, क्योंकि जो हमारा ये गेम ऑब्जेक्ट है वो एक 2D game object. Okay, and उसके बाद मैं क्या करूंगा, एडिट कोलाइडर के ऊपर क्लिक करूंगा एंड जो हमारा ये कोलाइडर है इसे मैं प्रॉपरली जो हमारी बुलेट है उसके ऊपर देखो सेट कर लूंगा मैं चारों तरफ से। ठीक है, ताकि जो हमारा ये बॉक्स कोलाइडर का साइज है वो हमारे बुलेट से मैच कर जाए। ओके, तो ऐसे हमने क्या कर लिया, एनिमी बुलेट के ऊपर बॉक्स कोलाइडर लगा दिया। ओके, अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, हमारे Player के ऊपर कोलाइडर लगाना है। तो उसके लिए अगेन हमारे सीन में आएंगे। ठीक है, यहाँ पर हम Player को सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, एंड Player के ऊपर कोलाइडर लगाने के लिए हम ऐड कंपोनेंट में आएंगे, अगेन फिजिक्स 2D को सिलेक्ट करेंगे एंड अगेन यहाँ पर हम कौन सा कोलाइडर सिलेक्ट करेंगे, एज कोलाइडर 2D। अब देखो जैसे ही हम एज कोलाइडर 2D को सिलेक्ट करते हैं तो जो हमारा देखो ये प्लेन है इसके ऊपर ये लाइन बन जाती है, ये है हमारा एज कोलाइडर। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एडिट करेंगे। उसके लिए हम एडिट कोलाइडर के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, एंड जो हमारा ये कोलाइडर है बिल्कुल जैसे हमने एनिमी के लिए सिलेक्ट किया था बिल्कुल वैसे ही हम हमें हमारे Player के ऊपर भी इसे प्रॉपरली सेट कर लेंगे। ठीक है, तो हम इसे दोनों तरफ से सेट कर लेंगे। ओके, एंड यहाँ पे एंड that's it, यहाँ पे एंड ठीक है। तो इतना हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अगेन हमने एज कोलाइडर इसलिए चूज किया है क्योंकि जो हमारी ये बुलेट है वो टकराएगी तो वो कहाँ पर टकराएगी, वो हमारे Player के फ्रंट साइड पर टकराएगी। तो इसलिए हमने क्या किया है, एज कोलाइडर को हमारे प्लेन की फ्रंट साइड के ऊपर सेलेक्ट किया है, फ्रंट साइड के ऊपर सेट किया है। ओके, तो हमने क्या कर लिया, हमने हमारी एनिमी बुलेट के ऊपर कोलाइडर को लगा दिया एंड हमारे Player के ऊपर कोलाइडर को लगा दिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें डिटेक्ट करना है कोलिजन को प्रोग्रामिंग के जरिए, ठीक है। तो यहां पर अगेन जैसे कि मैंने आपको बताया था, आपको याद रखना है कि जिस गेम ऑब्जेक्ट के ऊपर हम डिटेक्ट करना चाहते हैं कोलिजन को, उस गेम ऑब्जेक्ट के ऊपर हमें एक कंपोनेंट लगाना पड़ता है। कौन सा कंपोनेंट? Rigid body component. तो हम क्या करेंगे, हम Player के ऊपर रिजिड बॉडी कंपोनेंट लगाएंगे क्योंकि हमें Player स्क्रिप्ट की हेल्प से कोलिजन को डिटेक्ट करना है। ओके, तो हम क्या करेंगे, Player के ऊपर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, एंड ऐड कंपोनेंट में आएंगे, अगेन हम फिजिक्स 2D में जाएंगे एंड यहाँ पर अगेन हम रिजिड बॉडी 2D component को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम जो हमारा ये बॉडी टाइप है उसे हम डायनेमिक से कर देंगे किनेमेटिक, ठीक है, एंड जो हमारा ये एज कोलाइडर है उसे हम बना देंगे ट्रिगर। कैसे? जो हमारा ये इस ट्रिगर है इसे सेलेक्ट करके। ओके, और ये जो हमारा रिजिड बॉडी कंपोनेंट है ना, ये लगाना जरूरी है अगर आप प्रोग्रामिंग के जरिए कोलिजन को डिटेक्ट करना चाहते हो। अगर आप ये कंपोनेंट नहीं लगाओगे ना तो आप प्रोग्रामिंग के जरिए कोलिजन को डिटेक्ट नहीं कर पाओगे। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रोग्रामिंग के जरिए कोलिजन को डिटेक्ट करेंगे, जिसके लिए हम हमारी Player स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी ये Player स्क्रिप्ट है इसे हम ओपन कर लेंगे। ओके, अब जो ये हमारी स्क्रिप्ट है यहाँ पर हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पर हम कोलिजन को डिटेक्ट करना चाहते हैं, या फिर मोर स्पेसिफिकली कहें ट्रिगर को डिटेक्ट करना चाहते हैं, क्योंकि वहां पर हमने एज कोलाइडर को ट्रिगर बना दिया। ओके, तो वो ट्रिगर को हम कैसे डिटेक्ट करते हैं, उसके लिए हम एक मेथड यूज करते हैं। कौन सा मेथड यूज करते हैं? ऑन ट्रिगर एंटर मेथड, ठीक है। तो यहां पर हम एक मेथड क्रिएट करेंगे वॉइड, ठीक है, on trigger enter 2D method. Okay, अब जो हमारा ये ऑन ट्रिगर एंटर मेथड है ना, ये तब एग्जीक्यूट होगा जब हमारा Player किसी भी गेम ऑब्जेक्ट से टकराएगा। ओके, और हम चाहते हैं कि जैसे ही हमारा Player बुलेट से टकराए, स्पेसिफिकली एनिमी बुलेट से टकराए, वैसे ही वो डिस्ट्रॉय हो जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो हमारी एनिमी बुलेट है उसे हमें रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। और हम रिकॉग्नाइज कैसे करते हैं, उसके लिए हमें जो हमारी एनिमी बुलेट है उसे हमें टैग प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, हम प्रीफैब्स में जाएंगे, एनिमी बुलेट को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, एंड यहाँ पर अभी इसके ऊपर कोई टैग सिलेक्टेड नहीं है, इसलिए यहाँ पर अनटैग लिखा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, एक न्यू टैग क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, ऐड टैग के ऊपर क्लिक करेंगे एंड प्लस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम जो हमारा न्यू टैग होगा उसे रीनेम कर देंगे एनिमी बुलेट, ओके, एंड उसके बाद सेव, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, न्यू टैग क्रिएट हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, फिर से एनिमी बुलेट के ऊपर क्लिक करूंगा, ठीक है, एंड इसके टैग में क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर हम एनिमी बुलेट टैग को सिलेक्ट करेंगे। तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इस टैग की हेल्प से जो हमारा ये एनिमी बुलेट है इसे मैं रिकॉग्नाइज कर सकता हूँ। ओके, तो मैं क्या करूंगा, अगेन मैं हमारी स्क्रिप्ट पर आऊंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो जो हमने on trigger enter method use किया था, यहाँ पर मैं अब एक कंडीशन क्रिएट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कंडीशन क्या क्रिएट करूंगा, if condition, ठीक है, एंड उसमें मैं कंडीशन दूंगा if collision dot game object dot tag double equal to, ठीक है, तो यहां पर मैं क्या टैग दूंगा, एनिमी बुलेट, ओके, एंड उसके बाद मैं हमारे इस कंडीशन में क्या करूंगा, गेम ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करा। किस गेम ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करूंगा, हमारे Player को। तो मैं यहां पर सिंपली क्या लिखूंगा, डिस्ट्रॉय, ठीक है, एंड पेरेंथेसिस में क्या पास करूंगा, गेम ऑब्जेक्ट, ठीक है, एंड उसके बाद सेमीकोलन। अब देखो मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा एंड मैं हमारे unity game engine में आऊंगा। ओके, अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो जैसे ही देखो एनिमी बुलेट Player से टकराती है, Player डिस्ट्रॉय हो जाता है, सिंपल, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, हमारे Player को डिस्ट्रॉय कर दिया। ओके, अब हमें क्या करना है कि जैसे ही हमारा Player डिस्ट्रॉय होता है वैसे ही वहां पर एक्सप्लोजन स्पॉन हो। तो हम क्या करेंगे, वहां पर एक्सप्लोजन को स्पॉन करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें वो एक्सप्लोजन चाहिए जिसे हमें स्पॉन करना है। तो आप चाहो तो आप कोई भी एक्सप्लोजन यूज कर सकते हो जो भी हमारे एसेट्स में अवेलेबल है, बट अभी के लिए अगेन जो हमारे ये देखो एसेट्स हैं, शूटिंग गेम एसेट्स के ऊपर क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर जो ये वीएफएक्स फोल्डर है इसके ऊपर क्लिक करूंगा। अब जो ये देखो पार्टिकल ब्लास्ट है ना, ये मैंने वैसे ही क्रिएट किया था, ठीक है, ये एक्सपेरिमेंटल है, ये मैंने पार्टिकल सिस्टम की हेल्प से क्रिएट किया था। तो अगर आपके पास ये एक्सप्लोजन काम करता है तो आप इस एक्सप्लोजन को यूज़ कर सकते हो, अगर नहीं काम करता तो आप किसी और एक्सप्लोजन को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, जो ये पार्टिकल ब्लास्ट है इसके ऊपर मैं डबल क्लिक करूंगा एंड इसे ओपन कर लूंगा। अब इसके रिलेटेड जो भी फाइल्स हैं, फोल्डर्स हैं, वो हमें यहाँ पर देखो देखने को मिल जाते हैं। मैं इन सभी को इंपोर्ट करूंगा। उसके लिए मैं जो यहाँ पर इंपोर्ट बटन है उसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, जिससे क्या हो जाएगा कि ये सभी चीज़ें हमारे पास इंपोर्ट हो जाएंगी। अब मैं प्रीफैब्स पर क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर देखो जो हमारा ये पार्टिकल ब्लास्ट है ना, ये वो हमारा एक्सप्लोजन होगा। ओके, तो अब मैं क्या करूंगा, इस पार्टिकल ब्लास्ट को ओपन कर लूंगा सिर्फ चेक करने के। तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूंगा तो हमारे पास ये पार्टिकल ब्लास्ट ओपन हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि जो हमारा पार्टिकल ब्लास्ट है वो देखने में कैसा है। उसके लिए जो देखो यहाँ पर लिखा है स्मोक स्मॉल, उसके ऊपर देखो क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हमें देखो पार्टिकल ब्लास्ट देखने को मिल जाता है। अब मैं इसे स्टॉप करूंगा एंड फिर से अगर प्ले करता हूँ तो ये है हमारा पार्टिकल ब्लास्ट। ओके, यानी कि हमारे पास जो पार्टिकल ब्लास्ट है वो एज अ प्रीफैब पहले से ही हमने सेव कर लिया। अब मुझे क्या करना है, इसे स्पॉन करना है। कब? जैसे ही हमारा प्लेयर डिस्ट्रॉय होता है। ठीक है, तो वो हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम प्लेयर स्क्रिप्ट पर आएंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें वो एक्सप्लोजन चाहिए, वो प्रीफैब चाहिए जिसे मैं स्पॉन करना चाहता हूँ। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे। कैसे हम क्रिएट करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे देखो पब्लिक टाइप हम देंगे गेम ऑब्जेक्ट, नेम हम उसे में क्या देंगे, एक्सप्लोजन। ठीक है, उसके बाद सेमीकोलन। अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा एंड मैं हमारे unity game engine में आऊंगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो हमारी जो ये प्लेयर स्क्रिप्ट है उसमें हमारे पास देखो यहाँ पर ये एक्सप्लोजन के नाम से फील्ड बन जाती है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा पार्टिकल ब्लास्ट है, ठीक है, उसे मैं यहाँ से ड्रैग करूंगा एंड एक्सप्लोजन में ड्रॉप कर दूंगा। ओके, इससे क्या हो जाएगा कि जो हमारा ये पार्टिकल ब्लास्ट है अब वो हमारे उस एक्सप्लोजन वेरिएबल में आ गया। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, सिर्फ इस एक्सप्लोजन वेरिएबल को स्पॉन करना है। ओके, तो हम कैसे स्पॉन करते हैं, उसके लिए हम इंस्टेंशिएट मेथड को यूज करते हैं। तो हम इंस्टेंशिएट मेथड को कहां पर यूज करेंगे, जहां पर हम हमारा जो प्लेयर है उसे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। कहां पर हम कर रहे हैं, ऑन ट्रिगर एंटर मेथड में। ये जो destroy gameobject लिखा है ये हमारे जो प्लेयर को डिस्ट्रॉय करता है। ठीक है, तो इसके बाद मैं क्या करूंगा, एक्सप्लोजन को स्पॉन कर दूंगा। कैसे स्पॉन कर दूंगा, इंस्टेंशिएट मेथड की हेल्प से। तो मैं क्या लिखूंगा, इंस्टेंशिएट मेथड, ठीक है, उसके बाद पेरेंथेसिस। अब सबसे पहले हम क्या पास करते हैं, वो गेम ऑब्जेक्ट जिसे हम स्पॉन करना चाहते हैं, जो कि क्या है हमारा एक्सप्लोजन। ठीक है, एंड उसके बाद हम वो पोजीशन देते हैं जहां पर हम उसे स्पॉन करना चाहते हैं, जो कि अभी के लिए क्या होगी, ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन, क्योंकि हमें कहां पर स्पॉन करना है, हमारे प्लेयर की पोजीशन। ओके, उसके बाद हम कॉमा लगाएंगे एंड यहाँ पर रोटेशन प्रोवाइड करेंगे क्वार्टेनियन डॉट आइडेंटिटी। ठीक है, एंड that's it. इससे क्या हो जाएगा कि हमारे पास एक्सप्लोजन स्पॉन होगा। ठीक है, अब हमारे पास जो एक्सप्लोजन स्पॉन होगा उसे हमें डिस्ट्रॉय भी करना होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये एक्सप्लोजन हम स्पॉन कर रहे हैं उसे हम एक वेरिएबल में डालेंगे। कैसे हम डालेंगे, तो हम इंस्टेंशिएट मेथड से पहले क्या लिखेंगे, गेम ऑब्जेक्ट, ठीक है, जो कि टाइप होगी, एंड उसके बाद हम वेरिएबल नेम क्या देंगे, ब्लास्ट एंड उसे हम इक्वल टू कर देंगे इंस्टेंशिएट मेथड जो हमारा है। ओके, अब इससे क्या होगा कि जो एक्सप्लोजन हम स्पॉन करेंगे वो इस ब्लास्ट वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा। ठीक है, अब मैं अगर इस ब्लास्ट वेरिएबल को डिस्ट्रॉय करता हूं तो जो एक्सप्लोजन हमारा स्पॉन होगा वो भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ओके, तो इसीलिए हम नेक्स्ट लाइन पे क्या लिखेंगे, डिस्ट्रॉय मेथड को लिखेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, डिस्ट्रॉय पेरेंथेसिस एंड यहाँ पर सबसे पहले हम क्या पास करेंगे, ब्लास्ट, जिसे हम डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। ओके, एंड उसके बाद कॉमा लगाकर हम टाइम कितना देंगे, टू एफ। ठीक है, एंड उसके बाद सेमीकोलन, यानी कि जो हमारा वो ब्लास्ट होगा वो टू सेकेंड्स के बाद डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ओके, एंड दैट्स इट। इसके बाद मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा एंड मैं हमारे यूनिटी गेम इंजन में आऊंगा। अब देखो, अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो जैसी एनिमी बुलेट प्लेयर से टकराती है प्लेयर डिस्ट्रॉय हो जाता है। ओके, एंड वहां पर देखो एक्सप्लोजन भी स्पॉन हो रहा है एंड वो भी टू सेकंड्स के बाद डिस्ट्रॉय हो जाता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। हमने क्या कर लिया, हमने हमारे प्लेयर को डिस्ट्रॉय कर दिया जैसे ही एनिमी बुलेट उससे टकराती है। लेकिन हमें प्लेयर को डिस्ट्रॉय नहीं करना है, पहले उसे डैमेज करना है। और हम डैमेज को शो करने के लिए क्या करते हैं, हेल्थ बार को यूज करते हैं। तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम हमारे प्लेयर के लिए हेल्थ बार क्रिएट करेंगे, लेकिन एक डिफरेंट वे से, यूनिटी के इनबिल्ट यूआई सिस्टम की हेल्प से। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।